पावर स्टार पवन सिंह के तीन ऐसे नए कारनामे जो भोजपुरी इंडस्ट्री शायद ही कोई कर सकता है, या यूं कहें ये नामुमकिन सा लगता है। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि क्या है वो तीन कारनामे जिसके चलते पवन सिंह इन दिनों सुर्खियों में है। पवन सिंह का पहला कारनामा ये है कि कल पवन सिंह लाइव आए, उसमें कोई नई बात नहीं थी, लेकिन लाइव आने के बाद जो उन्होंने कहा उसमें बहुत बड़ी बात छुपी है। इससे ये पता चल रहा है कि पवन सिंह दिन पर दिन अपनी समझदारी का जो ग्राफ है वो बढ़ाते जा रहे हैं। जी हाँ, ऐसे किसी भी सुपरस्टार से आपने आज तक भोजपुरी इंडस्ट्री में उम्मीद नहीं की हो, लेकिन वो हुआ जिसकी उम्मीद, जिसकी कल्पना किसी ने नहीं की थी। कल पवन सिंह लाइव आते हैं, उन्होंने यहाँ अपने लेटेस्ट रिलीज गाना डॉक्टर मना किए हैं का की बात कर रहे थे। यहीं पर उन्होंने ये कहा कि उन्होंने ये गाना जो गाया है उन्हें ये पता नहीं था कि उनसे पहले ये गाना किसी और ने गाया है, और जब उन्होंने ये देखा तो उन्हें बहुत ताजुब हुआ। यहाँ पर आकर उन्होंने अपनी ये गलती मानी और साथ ही साथ उन राइटरों को भी फटकार लगाई जो अपना गाना दो सिंगरों से गवाते हैं और फिर सेम डेट पर उसे रिलीज़ करते हैं और बताया जाता है कि फलाना बड़े एक्टर ने इस गाने को चुरा लिया। लेकिन ये पवन सिंह की समझदारी है और ये पवन सिंह का अपने फैंस के प्रति ईमानदारी है कि वो आकर इस बात पर उन्होंने सब कुछ क्लियर किया कि क्या वजह थी, किस कारण ये गाना कैसे उनके पास आया और किस तरह से उन्होंने इस गाने को गाया। खैर, अगर आपको इससे रिलेटेड वीडियो देखना है तो हमने इसे अपलोड कर रखा है अपने चैनल पे। अब बढ़ते हैं दूसरे चमत्कार की तरफ। पवन सिंह ने जो दूसरा कारनामा किया है वो ये है कि पवन सिंह ने अपने एक गाने का रिकॉर्ड ऐसा बनाया है जो कि भोजपुरी इंडस्ट्री में अभी तक किसी ने नहीं बनाया। ट्रेंडिंग नंबर वन पोजीशन से हटने के बाद फिर एक गाना ट्रेंडिंग में आना, जी हाँ, हसीना है पुदीना की बात कर रहे हैं हम, और वो गाना जिस तरह से बढ़ रहा है उसे अभी तक दो करोड़ लोगों ने देखा है, यानी ट्वेंटी मिलियन उसके व्यूज़ पहुंच गए हैं, जो अपने आप में ही बहुत बड़ा रिकॉर्ड है। हफ्ते भर में ही उसने ये कारनामा कर दिया। इस गाने को लोगों का प्यार बहुत मिल रहा है। अब पवन सिंह का तीसरा कारनामा, पवन सिंह भोजपुरी के ऐसे एकमात्र एक्टर हैं जिनकी फ़ैन फॉलोइंग जो है वो दीवानों की तरह है। आए दिन पवन सिंह के नाम के टैटू होते हैं किसी के, अरे हद तो तब हो जाती है जब पवन सिंह का चेहरा अपने सीने पर टैटू करवाया गया है, अपने हाथ पर। लेटेस्ट मीडिया में एक फ़ोटो सर्कुलेट हो रही है जहां पर एक बंदे ने पवन सिंह का पूरा चेहरा अपने हाथ पे टैटू करवाया है, जो कि बहुत बड़ी बात होती है किसी भी स्टार के लिए, जो कि पवन सिंह के जैसे बहुत बड़े सुपरस्टार हैं उनके लिए उनके फैंस की जो दीवानगी है वो बहुत ही बेइंतहा है। आप क्या सोचते हैं इस बारे में हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।